हेलो दोस्तों, welcome to Shiv Shankar chef channel. चलिए मैं आज आप लोगों के बीच शेयर करने वाले हैं veg talumein soup. Veg talumein soup कैसे बनाते हैं हम आज हम देखेंगे बहुत ही आसान तरीका से। एक्चुअली ये होता तो नॉन वेज है, आज हम इनको वेज में बना के आप लोगों को सामने बहुत ही अच्छा रेसिपी दिखलाएंगे। तो चलिए वीडियो को लेट नहीं करते हुए फटाफट हमने आपका सामने रेसिपी जो लेके आया हूँ, हमने कैबेज डाइस कटिंग में और छोटा-छोटा कटिंग में कैरेट बीन्स ले लिया हूँ, थोड़ा सा white pepper, black pepper, sugar sorry चीनी और साथ में विनेगर और सोया सॉस। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। तो ये सबसे पहले हम थोड़ा सा बटर यूज़ कर लेता हूँ। बटर की जगह आप चाहें तो ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। थोड़ा सा चॉपिंग किया हुआ गार्लिक छोटा छोटा सा कटा हुआ, थोड़ा सा जिंजर उसमें ऐड कर लें। उसका बाद जो है आपको उसमें कैरेट्स जो पीसेस हम छोटा छोटा काटे हुए हैं स्मॉल साइज का, ऐसा आप कैरेट और बीन्स को पहले थोड़ा सा ऐड कर लें, उसको फ्राई करें हल्का सा, ज़्यादा नहीं करना है। हल्का फ्राई करने के बाद आप वेजिटेबल स्टॉक जो होता है उसको ऐड कर लें। बचा हुआ वेजिटेबल्स को बॉईल करके जो स्टॉक बनाते हैं उसको हम ऐड कर लेते हैं। उसमें हम थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं पनीर, और पनीर की जगह चाहें तो आप टोफू भी ऐड कर सकते हैं। और उसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार आप वाइट पेपर ऐड कर लें और स्वाद अनुसार थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऐड कर लें। इसमें बहुत ज़्यादा सॉसेस और बहुत ज़्यादा स्पाइसेस का ज़रूरी नहीं पड़ता है और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट होता है ये सूप। तो ये देखिए हम इसमें थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेते हैं। आप लोग फ्रेंड वीडियो के स्किप ना करें और अंत तक देखें, step by step, step by step आप लोग अंत तक देखते रहें कैसे बनाते हैं हम आप लोगों के सामने सूप। तो ये सूप ठंडी में एक्चुअली बना के खाने में घर पे बहुत ही टेस्टी लगता है, तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा और मैं उम्मीद करता हूँ जो आप लोगों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगा। और आप चाहें तो डार्क सोया सॉस है तो हल्का सा ऐड करें, अगर लाइट सोया सॉस है तो एकदम कम ऐड स्वाद अनुसार ले सकते हैं क्योंकि उसमें ज़्यादा काला नहीं होता है। और ये रहा थोड़ा सा विनीगर। विनीगर सूप में जाने के बाद उसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा सावर टाइप का हल्का सा लेके आता है। और इसमें हम ऐड कर लेंगे, चाहे तो आप बॉइल्ड किया हुआ नूडल्स ऐड कर सकते, अगर आपको जल्दी नहीं है तो कच्चा नूडल्स भी डाल, डाल के बॉयल कर सकते हैं। और इसको जो है फ्रेंड ये देखिए उबलने जब तक दे नूडल्स अच्छा तरीका से पक ना जाए, है ना, क्योंकि हम इसमें नहीं तो कोई चिकन नहीं तो कोई एग ऐड करते हैं, इसीलिए इसमें हम ऊपर से थोड़ा सा कैबेज जो है छोटा छोटा सा क्यूब साइज का कटा हुआ हम ऐड कर लेते हैं। इसको अच्छा तरीका से पकने के बाद हम इसमें थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन ऐड करेंगे। इसका जो फ्लेवर है सूप का बहुत ही मज़ेदार लेके आता है। तो ये देखिए फ्रेंड, मैं आप लोगों के सामने सूप बना के तैयार कर चुका हूँ। अब हम गेस्ट के सामने कैसे सर्व करेंगे, सबसे पहले हम एक सूप बाउल लेंगे, उसका साथ सूप स्पून और साथ में प्लेट्स। तो आप लोग ऐसे ही, अगर आपका घर पे सूप बॉल्स नहीं हो तो आप सोचते होंगे कैसे, तो आप कप्स में भी लेके पी सकते हैं और आप चाहें तो कोई स्टील्स का बॉल में भी लेके पी सकते हैं। तो है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग सूप, और जितना ही टेस्टी ये बनने में लगा है उतना ही स्वादिष्ट खाने में भी आपको, सॉरी पीने में भी लगेगा। तो आप लोग ज़रूर बना के पीजिएगा और Shiv Shankar Chef को कमेंट करना नहीं भूलिएगा। और मैं उम्मीद करता हूँ जितने भी अनसब्सक्राइबर लोग हैं प्लीज़ आप लोग जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा अच्छा बहुत ही tasty tasty recipe Shivshankar chef लेके आने वाला है। तो जितना ही खूबसूरत से आप देख रहे हैं तो उतना ही खूबसूरत हाथों से प्लीज़ आप लोग मैसेज कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और लाइक ज़रूर कीजिए। प्लीज़ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करना नहीं भूलिए।